मिठे वाला गवारपाठा यानी एलोवीरा या घ्रतकुमारी लेना है आवला लेना है घ्रतकुमारी के दोनों तरफ से किनारियां कट कर लेंगे और छोटे-छोटे इसके टुकडे कर लेंगे साफ दोग करके हमें इसे काटना है आम लेके भी हम छोटे-छोटे टुकडे करेंगे, गुटलियां अलग निकाल देंगे, बारे कटावा लेसुन, अद्रक और हरी मिर्च, लेंगे तेल, तेल को गरम करके, डालेंगे जीरा, सौफ, लेसुन के छोटे टुकडे, अच्छे से भूनेंगे थोड़े से, आद्रक क के टुकड़े हरे मिर्च एक सो दो मिनिट तक इने भूनेंगे डालनेंगे आमला थोड़ा मिलाएंगे इसे हल्दी पाउडर स्वाधनुसार नामा एलोवीरा के टुकड़े अच्छे से मिलाएंगे और अब इसे ढकान लगा करके पांच-छे मिनिट तक धिमियाज पर हमें पकने देंगे देखेंगे मिलाएंगे और डालेंगे इसमें सौफ का पाउडर देड़ से दो चमच इसमें सौफ का पाउडर मिलाना है अच्छे से मिलाएंगे और दो मिनिट धक्कन लगा करके धिमियाज पर और पकने देंगे इसे अब देखेंगे आमला और गौरवाठ कि सब्जी जो है बिल्कूल बन कर तयार है गर्मा गरम रोटी पराठा पूरी के साथ रोची कर खाएं आज की मेरी ये वीडियो कैसी लगे लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करें नमस्कार